नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET sanskrit pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। संस्कृत पेडागॉजी सीरीज की ये प्रमुख सोलहवीं वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, स्वग्रंथे चॉम्स्की महोदयेन प्रतिपादितम, यानी कि स्वग्रंथ यानी कि अपनी पुस्तक में चॉम्स्की महोदय ने क्या प्रतिपादित किया, यानी उनका स्टेटमेंट इनमें से कौन सा है, ये बेसिकली हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि अनुकरण आश्रित्य बालः भाषण भाषण भाषाम अवगच्छन्ति, यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो भाषा को अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं, तो ये विकल्प गलत है। नॉम चॉम्स्की ने इस प्रकार का कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है। दूसरा देखिए क्या कहा जा रहा है कि वित्त निर्माणवत भाषा शिक्षणम, यानी कि जो भाषा शिक्षण है वो कहा जा रहा है कि हैबिट फॉर्मेशन है, यानी आदत होता है भाषा सीखना। आदत हमारा क्या होता है, आदत जो चीज़ हम रोज रोज रिपीट कर रहे हैं एक ही चीज़ को, वो हमारे आदत में बन जाता है। यानी मशीन की तरह जब हम लोग व्यवहार करते हैं, एक ही चीज़ को बार बार कर रहे होते हैं, तो वो हमारा आदत बन जाता है। जैसे कि देखिए, सुबह उठते ही आपको प्रेशर आएगा, ये आपकी आदत है। क्यों आदत है? क्योंकि आप सुबह उठते ही रोज शौचालय में जाते थे। आप एक दिन ना जा करके देखिए, वो आपको इंडिकेट करेगा, आपका माइंड आपको इंडिकेशन देगा कि आप कुछ भूल रहे हैं, आपको शौचालय में जाना है। क्यों? क्योंकि आपकी वो आदत बन चुकी है। और ये आदत जो होता है वो भाषा शिक्षण का माध्यम नहीं होता है, क्योंकि आदत का मतलब ये होता है एक ही चीज को रोज रोज रिपीट किया जाएगा तो वो भाषा, वो एक तरीके से आदत बनेगा। अब यहां पर देख लीजिए, आदत के माध्यम से अगर आप भाषा सिखाएंगे तो बच्चा केवल वही चीज रटी रटाई चीजों को ही तो एक्सप्रेस कर पाएगा, मौलिक विचार थोड़ी आएंगे। इस वजह से निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, पुरस्कार दंडाभ्याम बालः भाषा अर्जनम करोति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो पुरस्कार यानी इनाम और दंड के माध्यम से भाषा को सीखते हैं, अर्जित करते हैं, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। नॉम चॉम्स्की ने इस प्रकार का कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, बालः जन्माद एव सहजात भाषा अर्जन सामर्थ्य सामर्थ्यम धारयति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि बच्चे जन्मजात एक लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं जो कि उनको भाषा अर्जित करने में मदद करती है, साथ ही साथ अन्य भाषा को सीखने में उनकी मदद करती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के बारे में उन्होंने बात की थी, ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, वाइगोत्स्की महोदयस्य सहयोगात्मक शिक्षण प्रविधि कम प्रति संकेंद्रितम, यानी कि वाइगोत्स्की ले वाइगोत्स्की का जो सहयोगात्मक शिक्षण प्रविधि है वह किस पर केंद्रित है? तो एक दूसरे का सहयोग करते हुए सीखने की बात करता है सहयोगात्मक प्रविधि। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि सधैर्यम विद्या विद्यार्थी श्रवणम, यानी कि धैर्यपूर्वक सुनने की बात की जा रही है, तो केवल सुनना यहाँ पर शामिल नहीं है, एक दूसरे की मदद करते हुए सीखने की बात की जाती है। सहयोग ग्रुप में, समूह में काम करते हुए एक दूसरे का सहयोग करते हुए सीखने की बात की जाती है, सहयोगात्मक शिक्षण प्रविधि में। यहाँ पर केवल धैर्यपूर्वक सुनने की बात की जा रही थी, तो ये निगेटिव हो गया। तीसरा देखिए, कक्षायाम विद्यार्थिनम मौनम एवं तिठेस्यु, यानी कि ये कहा जा रहा है कि कक्षा में बच्चे जो हैं वो साइलेंस मेंटेन कर रहे हैं, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। साइलेंस मतलब बिल्कुल बच्चे सक्रिय ही नहीं है। और लेव वाइगोत्स्की ये मानते थे कि बच्चे सामाजिक तौर पर समूहों में अंतःक्रिया करके सीखते हैं। जब बच्चे यहाँ पर बिल्कुल शांत हैं तो अंतःक्रिया कहाँ हो रहा है, ये निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए, परस्पर प्रतिस्पर्धामान प्रधमाना विद्यार्थी नहीं, यानी कि क्या जा रहा है कि स्टूडेंट जो है, जो छात्र हैं वो एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं, तो ये भी विकल्प निगेटिव है। कंपटीशन यहाँ पर निगेटिव होता है। देखिए अगर बच्चा एक दूसरे से कंपटीशन कर रहा है तो उसका हेल्प कहाँ कर रहा होगा, उसका सहयोग कहाँ कर रहा होगा, वो तो आगे निकलने के होड़ में लगे होंगे कि सभी कि मुझे उससे ज़्यादा नंबर पाना है, तो दूसरे का सहयोग थोड़ी करेगा। तो यहाँ पर प्रश्न हमसे ये पूछा गया था कि लेव वाइगोत्स्की के अनुसार कौन सा सहयोगात्मक शिक्षण प्रविधि है, तो देखिए विकल्प नंबर दो में बात की गई है परस्पर सहयोग कुर्वाणाम कुर्वाणः विद्यार्थिनः, यानी कि जो छात्र हैं परस्पर यानी एक दूसरे का सहयोग करते हुए काम कर रहे हैं, सहयोग करते हुए सीख रहे हैं, तो ये विकल्प बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर दो सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था एका प्रक्रिया रूपेण लेखनस्य विषय किम समीचीनम, यानी कि एक प्रक्रिया के रूप में लेखन के विषय में कौन सा अप्रोप्रिएट है। देखिए लेखन लेखन को प्रक्रिया उपागम कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि लेखन का जो प्रक्रिया उपागम है वो ये कहता है कि जो लिखने की प्रक्रिया है वो एक चरण दर चरण से होकर के गुजर रही होती है। जैसे कि देखिए सबसे पहले किस टॉपिक पर लिखना है उस टॉपिक के बारे में बच्चों के मन में विचारों की उत्तेजना जन्म लेती है, जिसे हम लोग ब्रेन स्टॉर्मिंग कहते हैं, यानी उसमें बच्चा टॉपिक डिसाइड कर रहा होता है। तो सबसे पहले तो विचारों की उत्तेजना जन्म लेगी, उसके बाद से एक मोटा मोटी आउटलाइन तैयार किया जाता है। आउटलाइन में हम लोग बाउंड्री सेट कर रहे होते हैं कि हमें कितने शब्दों में लिखना है। देखिए एक टॉपिक पर एक पूरी किताब भी लिखी जा सकती है, उसको पाँच सौ शब्दों में भी लिखा जा सकता है और एक पैराग्राफ में भी समराइज किया जा सकता है। तो आउटलाइन में उसकी बाउंड्री तय की जाती है, उसके बाद से ड्राफ्टिंग की जाती है कि कौन सा हेडिंग लिखना है और उसके अंदर कौन सा सब हेडिंग लिखना है, उसमें क्या कंटेंट लिखा जाएगा। उसके बाद से अगर जरूरत पड़ेगी तो बच्चे को फिर से करेक्शन करने की आवश्यकता होगी, उसकी रीचेकिंग कि क्या ये जो कुछ भी हम लोगों ने लेख सोचा है क्या वो वैलिडेट है, सही है। उसके बाद से अगर करेक्शन करने की आवश्यकता होती है तो करेक्शन भी होगा। उस उसके बाद से फाइनल ड्राफ्टिंग होती है और अंत में फाइनलाइज किया जाता है पूरे लेख को। तो ये प्रक्रिया बार बार चल रही है। जैसे देखिए एक बार ड्राफ्ट जब तैयार कर लिया गया तो उसको फिर से चेक किया गया, फिर से अगर करेक्शन की आवश्यकता पड़ती है तो करेक्ट करके फिर हम लोग उस पॉइंट पर पहुंच जा रहे हैं, फिर रीचेक होगा और फिर अगर करेक्शन की आवश्यकता पड़ेगी तो फिर हम लोग उस पॉइंट पर पहुंच जाएंगे। यही प्रक्रिया बार बार चलती है, यानी एक ही प्रक्रिया को बार बार दोहराया गया है, यानी एक ही चीज को बार बार दोहराना क्या होता है, आवृत्ति बोलते हैं। यहाँ पर आवर्तकम यूज किया गया है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि लेखनम कंठस्थ करम कृते पुनरुत्पादम च भवति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि जो राइटिंग है वो याद करना और उसको रिप्रोड्यूस करना, यानी उसको उगल देने के सेंस में, यानी कि जैसे कि आप चीज़ों को बचपन में कैसे चीज़ों को रटते थे और उसको हूबहू सुना देते थे शब्द बाई शब्द, उसी को कहा गया है पुनरुत्पादन, ठीक है। और कंठस्थ रटना ये सब तो पहले ही निगेटिव, आपको सोचना ही नहीं था। तीसरा देखिए, लेखनम प्रक्रिया रैखिकम भवति, यानी कि कहा जा रहा है कि लेखन की जो प्रक्रिया है वो रैखिक होती है, एक रैखिक होती है। तो ये एक रैखिक नहीं होता। अगर एक रैखिक होता तो अगर मान लीजिए उसमें कुछ करेक्शन करने की आवश्यकता होती तब वो करेक्शन तो हो ही नहीं पाता। अगर ये एक ही चीज़ को बार बार रिपीट किया जाए, यानी करेक्शन हमने यहाँ तक पहुंचा, फिर इसमें चेक किया कि कुछ करेक्शन करने की आवश्यकता है क्या, अगर मुझे कुछ एरर मिला तो मैं यहाँ पर करेक्शन करके फिर यहाँ पॉइंट पर पहुंच जाऊंगा। यानी कि ये एक चक्रीय प्रोसेस है, आवृत्ति वाली प्रोसेस है जो कि बार बार एक प्रोसेस को रिपीट कर रही है। तो ये एक रैखिक नहीं कहा जा सकता। पहला देखिए, लेखनन ग्रहणशीलम भवति, यानी कि कहा जा रहा है कि लेखन जो होता है वो ग्रहणशील यानी कि रिसेप्टिव स्किल बताया जा रहा है। देखिए भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। इनमें से दो रिसेप्टिव होते हैं और दो प्रोडक्टिव होते हैं। रिसेप्टिव स्किल स्किल किसे बोलते हैं? तो वो स्किल जिसमें बच्चा निष्क्रिय होकर के किसी दूसरे के द्वारा बोले जा रहे शब्दों को सुनता है या फिर उनके द्वारा लिखे गए या फिर किसी लेख को पढ़ रहा होता है, तो उस दौरान वो शब्दों को प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, वो शब्दों को रिसीव कर रहा है। तो जो कौशल शब्दों को रिसीव करने की बात करें वो रिसेप्टिव स्किल होता है और उसी को हिंदी में ग्रहणशील कौशल कहते हैं। लेकिन जब हम लोग यहाँ पर प्रश्न में लिखने की बात करें तो लिखने के दौरान हम शब्दों को लिख करके प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, तो लिखना और बोलना जो होता है वो प्रोडक्टिव स्किल होता है। और यहाँ पर क्या बोला गया है, रिसेप्टिव स्किल बोला गया यानी ग्रहणशील बोला गया, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बचा, लेखनम आवर्तकम। आवर्तकम यानी कि ये चीज़ बार बार दोहराई जाती है, एक प्रोसेस होने के बाद से अगर करेक्शन करने की आवश्यकता है तो हम वहां पर फिर जाकर के करेक्शन करते हैं, फिर रीचेक करते हैं, वही चीज प्रक्रिया बार बार दोहराई जा रही है, यानी कि ये रैखिक नहीं है बल्कि ये एक चक्रीय प्रक्रिया है। ऑप्शन नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कक्षायाम मुद्रित समृद्ध परिवेश विषय अधोलिखितेषु किम असमीचीनम, यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि मुद्रित समृद्ध परिवेश, इसे अंग्रेजी में प्रिंट रिच इन्वायरमेंट बोलते हैं, तो प्रिंट रिच इन्वायरमेंट के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। निगेटिव वाला बोला गया है। देखिए असमीचीनम बोला गया, समीचीनम का मतलब अप्रोप्रिएट और अ पहले लग गया यानी कि नॉट हो गया निगेटिव सेंस में, यानी कि कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है, कौन सा सही नहीं है, वो हमसे पूछा जा रहा है। अब प्रिंट रिच इन्वायरमेंट यानी कि मुद्रित समृद्ध परिवेश होता क्या है, इसके बारे में एक बार जान लेते हैं। आप लोग बच्चों के स्कूल में जाएंगे, प्राइमरी या फिर अपर प्राइमरी में, तो वहां पर स्कूल की बाउंड्री पर से ही उनको विभिन्न प्रकार के कार्टून्स, विभिन्न प्रकार के अल्फाबेट्स, विभिन्न प्रकार के चित्र प्रदर्शित किए जाते हैं और इन चित्रों के माध्यम से बच्चे देख करके सीख रहे होते हैं। जैसे कि उनके दीवार पर कभी कैट का चित्र बना होगा और उसके आगे सी अल्फाबेट लिखा गया होगा। बच्चे अपने परिवेश से कैट को देखे हुए हैं यानी बिल्ली को देखे हुए हैं, इस बिल्ली से कोरिलेट कर दिया गया है अल्फाबेट सी को, यानी कि बच्चे अपने परिवेश से जोड़ करके इस अल्फाबेट सी को सीख रहे हैं। इसी को बोलते हैं प्रिंट रिच इन्वायरमेंट। ये केवल बाउंड्री पर नहीं, बच्चे की कक्षा में भी इस प्रकार के विभिन्न प्रकार के पोस्टर्स लगे होते हैं, विभिन्न प्रकार की दीवारों पर डिजाइन बनाए गए रहते हैं, वो सब कुछ कम्युनिकेट करके बच्चों को सीखने में मदद करते हैं। ठीक है, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। हमसे बोला गया कि प्रिंट रिच एनवायरनमेंट के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक है, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि सार्थकम प्रमोद पूर्ण रीत्या भाषा शिक्षणाय बालकान सहायम करोति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि ये बच्चों को सार्थक तरीके से, मीनिंगफुल तरीके से और फन वे में, फन वे में देखिए क्या बोला जा रहा है, प्रमोदपूर्ण रीत्या, यानी कि सार्थक तरीके से और खेल के माध्यम से बच्चों को भाषा सीखने सीखने में सहायता करता है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। अभी मैंने आपको उदाहरण दिया कि बिल्ली से कोरिलेट किया गया था सी अल्फाबेट को, तो यहाँ पर सी क्या है, भाषा का ही तो पार्ट है। अंग्रेजी भाषा की सबसे सूक्ष्मतम इकाई जो वर्ण बोला जाता है उसी को उसको सीखने में मदद कर रहा है, अल्फाबेट को सीखने में मदद कर रहा है, तो कहीं ना कहीं भाषा को सीखने में मदद कर रहा है। तो ये बात तो बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, मुद्रित सामग्री बहुविधि रूपे विधि विद्यार्थिनाम परिचयः भवति, यानी कि ये कहा जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो कई तरीके से इसको देख करके एक्सपोज कर पाते हैं, यानी एक्सप्लोर कर पाते हैं अपने एक तरीके से शिक्षा को, यानी अपना जो कुछ भी उनका अधिगम है, जो कुछ भी वो सीख रहे हैं उसको एक्सप्लोर कर पाते हैं विविध प्रकार के इस मुद्रित सामग्री को देख करके। तो ये भी बात बिल्कुल सही है प्रिंट रिच एनवायरनमेंट के बारे में, तो हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। तीसरा देखिए, पाठ कौशल विकासार्थम सहायम करोति, यानी कि क्या कहा जा रहा है कि ये बच्चों को रीडिंग स्किल डेवलप करने में मदद करता है। तो बिल्कुल सही बात है क्योंकि वहां पर जो चित्र भी बने हुए हैं वो भी बच्चों को कम्युनिकेट कर रहे हैं। इसके अलावा जो बच्चा बिल्ली को देख रहा था और इसके आगे सी अल्फाबेट लिखा गया, तो सी को बच्चा समझ रहा है कि बिल्ली को कोरिलेट करने से कि समझ रहा है कि जब बिल्ली की बात आएगी तो सी फॉर कैट वहां पर सी अल्फाबेट को सीख रहा है, यानी कहीं ना कहीं पढ़ने में मदद करेगा, पठन कौशल को विकास करने में मदद करेगा। तो ये भी बात बिल्कुल सही हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, स्वच्छंद क्रीड़ा रूपेण मृदाकृति निर्माणोत्तम छात्रान प्रोत्साहनम करोति, यानी कि यह कहा जा रहा है कि यह छात्रों को क्ले मोल्डिंग के लिए इनकरेज करता है। ठीक है, तो ये विकल्प निगेटिव है। क्ले मोल्डिंग क्या होता है, देखिए मृदा मिट्टी से संबंधित जो आ, ढाल करके कुछ आकृति बनाई जा रही है उसके संबंध में कहा गया है कि क्ले मोल्डिंग या फिर मृदाकृति निर्माण के संदर्भ में। तो यहाँ पर प्रिंट रिच इन्वायरमेंट जो है वो बच्चे को एक माहौल ये देता है कि बच्चे उस दीवारों पर या फिर जो पोस्टर्स के माध्यम से जो उनको समझाने की कोशिश की जा रही है उसको देख करके बच्चे को निवेश मिलता है कुछ भाषा सीखने के संदर्भ में, कुछ कॉन्टेक्स्ट सीखने के संदर्भ में। यहाँ पर क्ले मोल्डिंग बिल्कुल अलग ही एक्टिविटी है, उसका प्रिंट रिच इन्वायरमेंट से कुछ भी लेना देना नहीं है। और हमसे यही पूछा गया था कि प्रिंट रिच इन्वायरमेंट के बारे में कौन सा असत्य है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा क्योंकि यही एक निगेटिव है और चूंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था, विकल्प नंबर चार सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा शिक्षणे अवबोध्य निविष्टि इति अवधारणा केन प्रतिपादितम, यानी कि भाषा शिक्षण के भाषा शिक्षण के संदर्भ में अवबोध निविष्टि यानी कि कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, या फिर इसी को एक और नाम से जानते हैं इनपुट हाइपोथेसिस की अवधारणा किसने प्रतिपादित किया था? तो ये स्टीफन क्रेसन थे। स्टीफन क्रेसन ने एक सिद्धांत दिया था जिसके माध्यम से उन्होंने ये बताया कि अभी तक जो पहले के मनोवैज्ञानिक थे, इनसे पहले के, वो ये मानते थे कि जो फर्स्ट लैंग्वेज होता है उसी को एक्वायर किया जा सकता है और जो सेकंड लैंग्वेज होता है उसको विद्यालय में औपचारिक तरीके से सीखा जाता है। लेकिन स्टीफन क्रेसन पहले ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने ये दावा किया कि जो सेकंड लैंग्वेज है, जो टारगेट लैंग्वेज है, उसको भी फर्स्ट लैंग्वेज यानी मदर टंग की तरह एक्वायर किया जा सकता है, अर्जित किया जा सकता है। और इसके संबंध में उन्होंने पांच हाइपोथेसिस दिए थे, पांच परिकल्पनाएं दी थी, जिनमें से एक परिकल्पना इनपुट हाइपोथेसिस या फिर इसी को कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट के नाम से जानते हैं, जिसे बोधगम्य निवेश के तौर पर देखा जाता है और उसी का एक नाम यहां पर दिया गया है अवबोध्य निविष्टि। इसमें क्या होता है, उन्होंने ये बताया था कि बच्चों का मानसिक स्तर या फिर बच्चों का संज्ञानात्मक स्तर मान लीजिए इतना है, यानी बच्चे इस लेवल तक जानते हैं, तो अगर आप बच्चे को उसके लेवल के बारे में बताएंगे, उसके लेवल के बराबर बताएंगे, तो बच्चा कुछ नया कुछ नहीं सीख पा रहा है, क्योंकि उतना तो पहले से जान रहा था। उसके लेवल से कम बताएंगे तो भी बच्चा कुछ नया नहीं सीखेगा, क्यों? क्योंकि इतना तो पहला पहले से बच्चा जान रहा है। लेकिन अगर उसके संज्ञान के स्तर से एक स्तर ऊपर आप बताएंगे तो बच्चे को कुछ नई जानकारी सीखने में मदद मिलेगी। तो यही उन्होंने कहा था इन इन्वेस्टमेंट यानी कि निवेश के तौर पर कि बच्चे को बच्चे के संज्ञान को बढ़ाने के लिए या फिर किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए बच्चे का जो संज्ञानात्मक स्तर है उससे एक स्तर ऊपर बताने पर बच्चे को कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट मिलता है, संज्ञानात्मक निवेश मिलता है, ताकि बच्चे सीख पाएं पर्टिकुलर किसी लैंग्वेज को या फिर किसी कॉन्सेप्ट को। ठीक है, तो ये सिद्धांत किसने दिया था? ये सिद्धांत दिया था स्टीफन क्रेसन ने। विकल्प नंबर दो यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा अध्ययन अध्यापने च सकला भाषा अस्ति, यानी कि कहा जा रहा है कि लैंग्वेज टीचिंग और लर्निंग में, लैंग्वेज टीचिंग और लर्निंग में जो होल लैंग्वेज कॉन्सेप्ट है यानी संपूर्ण भाषा है उसको क्या कहा जाएगा? तो उसे हम लोग अप्रोच बोलते हैं। संपूर्ण भाषा को सीखना अप्रोच के तौर पर देखा जाएगा। उपागम अप्रोच इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, पाठस्य पठन विषय द्रुत पठनम अस्ति। द्रुत पठन को अंग्रेजी में स्कीमिंग बोलते हैं और द्रुत पठन यानी कि द्रुत पठन में होता क्या है, देखिए हम लोग जल्दी जल्दी पढ़ करके मेन थीम की तरफ पहुंचने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप एक ध्यान से समझिएगा उदाहरण को, अगर मैं आपको न्यूज़पेपर का उदाहरण दूं तो न्यूज़पेपर में किसी आर्टिकल को जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आप क्या करते हैं कि यहाँ पर जो राइट साइड में मेन पॉइंट लिखा रहता है मोटे में, उसको आप पहले पढ़ते हैं ताकि आपको ये पूरा लेख ना पढ़ना पड़े और कम शब्दों में आप इसका पूरा थीम निकाल पाए। यानी कि मोटा मोटी हम लोग ऊपर ऊपर पढ़ रहे होते हैं द्रुत पठन में या फिर स्कीमिंग में, उस पूरे लेख का सारांश समझने के लिए। अब वहां पर न्यूज़पेपर को हम पूरा लाइन बाय लाइन, शब्द बाय शब्द थोड़ी पढ़ने जाते हैं। हम मेन आइडिया उसका क्या है, आखिर इस लेख में क्या लिखा गया है, वो मेन आइडिया हमारा पढ़ना उद्देश्य होता है, जिसे द्रुत पठन या फिर स्कीमिंग बोलते हैं। ऑप्शन नंबर एक में देखिए इसी की बात की गई है, पाठस्य सामान्य अवधारणा ग्रहणम, यानी कि पाठ का जो जनरल आइडिया है उसको ग्रहण करने के लिए, उसको रिसीव करने के लिए, उसको समझने के लिए हम लोग द्रुत पठन करते हैं। विकल्प नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, छात्रान प्रति उच्च स्वर्णेन पठनम सहायम करोति, यानी कि छात्रों के द्वारा जो कक्षा में लाउड यानी तेज स्वर में जो पढ़ा जाता है, रीडिंग अलाउड, वो छात्रों की किस प्रकार से मदद करता है। ठीक है, इसको ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। जब कक्षा में जैसे आप प्राइमरी या फिर अपर प्राइमरी में देखते होंगे कि बच्चे खूब जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर पढ़ते हुए खूब तेज स्वर में, तो ये बच्चों के किस लिए मदद करता है ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि कक्षायाम शांति स्थापयुतम, यानी कि कक्षा में शांति स्थापित करने के संदर्भ में जब बच्चे उच्च स्वर में तेज तेज जोर जोर से चिल्ला करके पढ़े तो शांति कहाँ स्थापित हुआ, ये तो निगेटिव हो गया ना। तीसरा देखिए, पाठ वस्तुनः अवबोध धारणम, यानी कि कहा जा रहा है कि जो पाठ बच्चा पढ़ रहा है उसका अर्थ समझने के सेंस में अवबोध उसका धारण कर रहा है। तो देखिए दो प्रकार का पठन होता है, एक तो मौन पठन और दूसरा होता है सस्वर पठन। तो सस्वर पठन में जो बच्चे का पूरा फोकस होता है उसको तेज तेज बोलने के सेंस में होता है, और वहां पर जो मेन बच्चे का जो एबिलिटी डेवलप होगा वो उच्चारण से संबंधित होगा, क्योंकि जब शब्दों को बोलेगा तो जाहिर सी बात है किस प्रकार से शब्दों को प्रोनाउंसिएट करना है वो कौशल उसमें विकसित होगा। लेकिन मौन पठन में क्या होता है, मौन पठन में हम लोग पढ़ करके उसका अर्थ अच्छे से ग्रहण कर सकते हैं, क्योंकि सस्वर जब पठन किया जाता है, उच्च स्वर में जब बोला जाता है, तो उस समय पूरा फोकस हमारा तेज बोलने पर होता है, ना कि उसका अर्थ ग्रहण करने के संदर्भ में। ठीक है, तो यहाँ पर कहा गया है कि अवबोध अर्थनम, तो अवबोध यानी जो उसका अर्थ है उसको समझने के लिए हमें मौन पठन करना होगा, और प्रश्न हमसे उच्च स्वर यानी कि सस्वर पठन के बारे में पूछा गया है, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, कक्षायाम स्वाधिकारम प्रदर्शनाय, यानी कि कहा जा रहा है कि यह कक्षा में एक तरीके से अपना अथॉरिटी, अपना अधिकार दिखाने के सेंस में है, तो ये विकल्प निगेटिव है। इसका तेज पढ़ने का, सस्वर पढ़ने का, इसका कोई भी अथॉरिटी दिखाने का उद्देश्य नहीं होता है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, छात्रेभ्यः शब्दकोश निर्माणार्थम उच्च उच्चारण प्रगते च, यानी उच्चारण प्रगति यानी उच्चारण यानी कि प्रोनाउंसिएशन की बात की गई है, और शब्दकोश निर्माण यानी कि वोकैबुलरी की बात की गई है। यानी जब बच्चे तेज तेज पढ़ रहे होते हैं तो जाहिर सी बात है उसमें वोकैबुलरी शब्दों के बारे में तो जान ही रहे हैं, साथ ही साथ जो उनमें प्रोनाउंसिएशन स्किल है वो डेवलप होता है, प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, पियाजे महोदयस्य भाषा विकास सिद्धांते अनुसारम भाषा शिक्षयते, यानी कि कहा जा रहा है कि पियाजे के थियरी के अनुसार बच्चों में भाषा का जो विकास होता है वो किस प्रकार से होता है वो हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, चलिए चौथे विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि बाल मस्तिष्क के निहित सर्व सार्वभौमिक व्याकरणात्, यानी कि कहा जा रहा है कि बच्चों के मस्तिष्क में जो निहित सार्वभौमिक व्याकरण का सिद्धांत है उसके अंतर्गत। तो देखिए सार्वभौमिक व्याकरण या फिर इसी को यूनिवर्सल ग्रामर का नाम कहा जा सकता है इंग्लिश में। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो नॉम चॉम्स्की का है। नॉम चॉम्स्की ने ये स्टेटमेंट दिया था कि बच्चों के जो सभी भाषाओं का ग्रामर होता है वो कॉमन होता है। जैसे कि हिंदी में भी आप संज्ञा पढ़ रहे होते हैं, इंग्लिश में आप उसी को नाउन पढ़ते हैं, हिंदी में आप वर्ब पढ़ते हैं उसी को अंग्रेजी में, माफ़ कीजिएगा, हिंदी में आप क्रिया पढ़ते हैं उसी को अंग्रेजी में वर्ब पढ़ते हैं, हिंदी में आप आ, काल पढ़ते हैं और इंग्लिश में उसी को टेंस पढ़ते हैं। तो जो कुछ भी व्याकरण आपने एक भाषा में सीखा है वही व्याकरण दूसरी भाषा में भी होता है, यानी व्याकरण सार्वभौमिक होता है। और इसीलिए एक लैंग्वेज अगर बच्चे ने सीख लिया तो दूसरी लैंग्वेज सीखने में उसको मदद मिलती है। ये सिद्धांत किसने दिया था? ये नॉम चॉम्स्की ने दिया था। और प्रश्न हमसे जीन पियाजे के हिसाब से पूछा गया है, तो ऑप्शन गलत हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, त्रुटिपूर्वकम प्रयास करणातम करणात, यानी कि ट्रायल एंड एरर मेथड की बात की गई है, यानी एक बार प्रयास किया गया, अगर कुछ असफल हुआ तो दोबारा प्रयास किया जाएगा, फिर असफल हुआ दोबारा प्रयास किया जाएगा, यानी एक ही चीज को रिपीट करने की बात की जा रही है। तो ये व्यवहारवादियों से जुड़ा हुआ है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि जो जीन पियाजे थे वो संरचनावाद से जुड़े हुए थे, ना कि व्यवहारवाद से। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, सामाजिक अंतःक्रिया च, सामाजिक क्रियाया च, सामाजिक अंतःक्रिया यानी कि एक तरीके से कहा जा रहा है कि सोशल इंटरेक्शन के माध्यम से, तो ये भी विकल्प निगेटिव है क्योंकि जो सोशल इंटरेक्शन है वो ले वाइगोत्स्की का टर्म है। ले वाइगोत्स्की ने अपना सिद्धांत दिया था सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया का सिद्धांत। देखिए यहां पर अंतःक्रिया भी आया हुआ है और सामाजिक भी आया हुआ है, तो अंतःक्रिया और सामाजिक टर्म जो है वो ले वाइगोत्स्की का है। प्रश्न हमसे जीन पियाजे के अनुसार पूछा गया तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, आत्मसात्करणात् अनुकूलनात् च, यानी आत्मसात को इंग्लिश में एसिमिलेशन बोलते हैं और अनुकूलन को इंग्लिश में एकोमोडेशन बोलते हैं। तो ये दो टर्म है जिसके माध्यम से जीन पियाजे ने बताया था कि बच्चे किसी नए इंफॉर्मेशन को देखते हैं तो इंफॉर्मेशन को कैसे रिसीव करते हैं। सबसे पहले उनके माइंड में जो स्कीमा बना होता है, स्कीमा मतलब कि एक तरीके से फोल्डर समझ लीजिए, जिस प्रकार से आपके मोबाइल में विभिन्न प्रकार के अलग अलग फाइल्स को हैंडल करने के लिए अलग अलग फोल्डर्स बने हैं, जैसे कि वीडियो क्लिप्स के लिए अलग फोल्डर, एम पी थ्री गाने का अलग फोल्डर, वीडियो कॉन्टैक्ट्स माफ कीजिएगा कॉन्टैक्ट लिस्ट का अलग फोल्डर, यानी जितने प्रकार की फाइल होगी, जैसे पी डी एफ का अलग फोल्डर बना होगा, तो जितने प्रकार की फाइल उतने प्रकार के फोल्डर बने होंगे। तो इसी प्रकार से इन बच्चों के माइंड में जो इंफॉर्मेशन सेव होता है वो स्कीमा में सेव होता है। इसको आप एक तरीके से फोल्डर समझ सकते हैं इंफॉर्मेशन का, और कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग फोल्डर बने होंगे। जैसे खाने की वस्तु है तो उसका अलग फोल्डर है, पहनने की वस्तु कपड़ा है तो उसका अलग फोल्डर है, कोई घूमने का जगह का अगर प्लेस का इमेज है तो उसका अलग फोल्डर होगा। तो ये सभी चीज़ें अलग अलग इंफॉर्मेशन सेव करने के लिए फोल्डर्स बने हैं, जिसको जीन पियाजे ने स्कीमा बोला था। अब आत्मसातीकरण क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। बच्चे ने किसी इंफॉर्मेशन को देखा, पहले से उसके माइंड में इसके लिए स्कीमा बना हुआ है, अगर नया इंफॉर्मेशन देखा और पुराने और नए में कोई भी अंतर नहीं कर पाया, उस दौरान अगर पुराने इंफॉर्मेशन और नए इंफॉर्मेशन में कोई भी अंतर नहीं कर पाया तो वह इंफॉर्मेशन को हूबहू एक्सेप्ट कर लेता है, जिसे हम लोग आत्मसातीकरण या फिर एसिमिलेशन बोलते हैं, ठीक है। और अगर इन केस अगर इन केस वो इंफॉर्मेशन नए इंफॉर्मेशन और पुराने स्कीमा में कुछ अंतर कर पाता है तो उस इंफॉर्मेशन को रिसीव करने के पहले वो उस स्कीमा में कुछ बदलाव करता है, कुछ एडिट करता है। तो अगर बदलाव करने की आवश्यकता पड़ती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं समायोजन, उसे हम लोग कहते हैं समायोजन। और अनुकूलन क्या होता है, अनुकूलन के अंतर्गत ही समावेशन और समायोजन आता है, यानी आत्मसातीकरण को ही समावेशन बोलते हैं। तो समावेशन और समायोजन अनुकूलन के अंतर्गत आता है, यानी कि एक इंफॉर्मेशन को हम लोग कैसे अपने अनुकूल बना रहे हैं, या तो पहले के इंफॉर्मेशन जो है उसमें कोई भी अंतर ना हो, या फिर ये भी तो हो सकता है कि कुछ अंतर होगा तो हमें एडिट करके फिर से इंफॉर्मेशन को सेव करना होगा। तो अगर अंतर नहीं हुआ तो एसिमिलेशन यानी कि आत्मसातकरण, और अगर अंतर हो गया तो फिर समायोजन, ठीक है, यानी एडजस्टमेंट। तो और एडजस्टमेंट जो है और जो एसिमिलेशन है दोनों अनुकूलन का ही पार्ट है। तो यही दो जो दोनों सिद्धांत है ये जीन पियाजे के द्वारा दिया गया था और उन्होंने बताया था कि इसी के माध्यम से बच्चे भाषा सीखते हैं। विकल्प नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल पॉजिटिव हो जाएगा और यही इसका बिल्कुल सटीक उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा कक्षायाम शिक्षकः गृहभाषात् विद्यालय प्रयुक्त भाषायां संकल्पनानां कौशलानां च रूपांतरणं विद्यार्थिभ्यः सुकरं करोति तान उत्साह च प्रददाति अयम पद्धति। यानी कि ये कहा जा रहा है, ध्यान से समझिएगा, भाषा की एक कक्षा में एक शिक्षक गृह भाषा यानी बच्चों के मदर टंग से शुरुआत करते हुए विद्यालय की प्रयुक्त होने वाली भाषा यानी विद्यालय का जो औपचारिक भाषा है उनमें संकल्पना को संकल्पना और कौशल को ट्रांसफर करता है, रूपांतरित करता है। यानी कि बच्चे अपनी मातृभाषा से शुरू कर रहे हैं और विद्यालय की औपचारिक भाषा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ये किस प्रकार का, ये क्या कहलाएगा? तो ये देखिए, ये बच्चों को भाषा सीखने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर टू भाषा शिक्षणम संवर्धयति इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। यानी कि जो कुछ भी बच्चे हो सकता है कि प्राइमरी में जब पहली बार आए हों तो विद्यालय की औपचारिक भाषा के बारे में नहीं जानते हो, लेकिन जब उनको आप उनकी मातृभाषा में एक्सप्रेस करने का मौका देंगे और धीरे धीरे जब वो इन्वायरमेंट में ढलते जाएंगे तो कहीं ना कहीं वो विद्यालय की औपचारिक भाषा जो है उसमें भी उसके भी संपर्क में आ रहे हैं। इस वजह से विद्यालय की जो औपचारिक भाषा है उसके भी जो शब्दावली है उसको सीखेंगे और धीरे धीरे उसका प्रयोग करना सीखेंगे। तो यानी कि ये बच्चे को भाषा सीखने में मदद करेगी। ऑप्शन नंबर एक दो इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। बाकी के विकल्पों पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। चौथा विकल्प दिया गया है, देखिए, लक्ष्य भाषायाम नैपुण्य विकासे हस्तक्षेपम करोति, यानी कि कहा जा रहा है कि उसकी जो मदर टंग है वो उसको आ, इंटर इंटरफियर करेगा एक तरीके से जो टारगेट लैंग्वेज है उसको सीखने के संदर्भ में। तो ये विकल्प निगेटिव है क्योंकि जो बच्चे का मदर टंग होता है, जो फर्स्ट लैंग्वेज होता, होता है, वो हमेशा उसको हेल्प करेगा टारगेट लैंग्वेज को सीखने में, ना कि उसकी मद, आ, आ, विरोध नहीं करता है या फिर उसको इंटरफियर नहीं करता है, उसको हस्तक्षेप नहीं करता है, ठीक है। तो ये निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए कहा जा रहा है कि लक्ष्य भाषा शिक्षणे व्यवधानम करोति, यानी कि कहा जा रहा है कि ये टारगेट लैंग्वेज को सीखने में व्यवधान उत्पन्न करता है उसका मदर टंग, तो ये भी गलत हो गया। पहला देखिए विद्यार्थिषु भ्रम भ्रमम जनयति, यानी कि बच्चे इससे कंफ्यूज होते हैं, तो ये भी विकल्प निगेटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा कि जब बच्चे मातृभाषा से शुरू करके विद्यालय की औपचारिक भाषा की तरफ जाते हैं तो उनका जो मदर टंग होता है वो उनको टारगेट लैंग्वेज सीखने में मदद करता है। विकल्प नंबर दो यहाँ पर बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों संस्कृत पेडागॉजी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी के सभी शिफ्टों के प्रीवियस ईयर पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।